वेल्टम तो इस वीडियो के अंटर हम लोग प्रेक्टिस से 2.6 को अभी डिसकस कर रहा है जो एक स्टार कुस्टन यहने कि थोड़ा दिफिकल्ट लेवल होका एक बार हम लोग क्वेस्टन रिंकर रहा है यानि कि वो मट्टी के पॉट्स बना था यानि कि वो कोई तो फिक्स नंबर अफ पॉट्स बना था अगर एक दीन वो 15 बना रहा है तो रोज के रोज वो 15 पॉट्स डेली बना था प्रदक्शन कोस्ट अफ इच पॉट्स नंबर अफ पॉट्स नंबर अफ पॉट्स नंबर अफ पॉट्स यानि कि एक दिन में उसको छेसु रुपे का खर्चा रहा है टोटल वो जितना बना रहा है उसके बेशिज पूचा क्या गया है फाइंट अफ प्रदक्शन कोस्ट अफ वन पॉट्स नंबर अफ पॉट्स यानि कि दो चीज़े पूच ये एक दिन में वो कितने पॉट्स बनाता है और दूसरा कि एक पॉट्स बनाने के लिए उसको कि ठीक है तो जो जीस पूछी गए उसे हमने अस्यूम कर लिए लेट अब देटा को पड़ते हुए हम लोग आगे बड़ेगे यह निकी किसके बारे में बात कर रहे है हम लोग एकस के बारे में बात कर रहे है प्रड़क्शन कोस्ट फ़ इच पॉट इस फॉट्टी मोर दिर किससे ज़ादा है तो 10 ताइम तो टोटल नमबर अफ पॉट्स किसे तो यह जो है वो 10 ताइम से टोटल नमबर ऑस फ़ांगे पर दे जो भी नमबर होगा उससे 40 जादा इसलिए प्लस 40 घंबर रेम्ट था प्रड़क्शन कोस्ट अफ वन पॉट्ट इस फर्टी मोर दन टैन ताइम से टोटल इंबर ऑस फोट्स प्रेइस वैन आप तो मेरा एक दिन का खर्चा कितना होगा 50 रूपीस कैसे मिलेगा यू multiply 5 into 10 उसी हिसाब से मुझे पता है एक pot बनाने के लिए मुझे x रूपीस लग रहा है और मैं total y pots बना रहा हूँ तो total कितना खर्चा हो रहा है तो x into y will be my total cost उस हिसाब से उन्होंने दिया है कि 600 is the total cost कैसे मिलेगा that is nothing but x into y पर pot कितना cost हो रहा है और कितने pots में बना रहा है ठीक है तो ये दो equation हमें given data से मिलें अब मैं क्या गरूँगा इधर से x का value यहाँ पर डाल दूँगा यहनि क्या x is equal to यह है न तो x को यहाँ पर replace कर दूँगा 600 is equal to 10y plus 40 into y अब मैं y को अंदर दे देता हूँ तो क्या बन जाएगा 600 is equal to 10y square plus 40y अब मैं 600 को यह तरफ लेक्या हूँगा तो 10y square plus 40y तो वहीं पर है बट minus 600 is equal to 0 ठीक है अब हम लोग क्या सोचता है तो हम लोग को इसको और इसको multiply करना है minus 600 into 10 is minus 6000 मुझे यह minus 6000 के ऐसे पार्ट चे कि मुझे plus 40 मिल रहा है बीच वाला नमबर यहाँ पर minus है इसलिए एक का sign plus एक का sign minus तो 600 के ऐसे पार्ट के मुझे answer 40 मुझे चिंपल से है हम क्या करेंगे 160 plus minus 6 से बैट रहा है multiplication addition सब रहा है तो मैं plus 40 की जगा पे plus 100 and minus 60 y-600 is equal to 0 इन दोनों मैंसे मैं 10 y common ले सकता हूँ बचेगा क्या y plus 10 100 में से सिर्फ 10 बचा y बाहर चलागा same bracket में लिख दूँगा y plus 10 is equal to 0 तो मैं देख रहा हूँ कि मैंने पूरे में से ऐसा क्या common लिया तो मुझे यह मिलेगा मैंने minus 60 y में से सिर्फ y बचा मतलब कि मैंने minus 60 common लिया हूँ and you can verify also by distributing that minus 60 पूरे में से मैं y plus 10 को common ले सकता बचेगा 10y minus 60 हमें पता है product 0 कब होता है product 0 तब होगा अगर my y plus 10 is equal to 0 और 10y minus 60 is equal to 0 यहां पे क्या होगा यह plus 10 सामने की तरफ गया बन जाएगा minus 10 यहां पे क्या होगा 10y is equal to 60 यह minus 60 सामने की तरफ गया यह जो 10 है वो multiplication में y के सामने की तरफ गया डिवाइड में होगा 60 divided by 10 that is 6 y का value minus 10 नहीं हो सकता because y क्या है number of pots he makes per day एक दिन के अंदर वो minus 10 pots नहीं बना सकता लेकिन हो एक दिन के अंदर 6 pots बना सकता so the y value is 6 जिसी आपको y का value मिलता है आप क्या करोगे उसे इस equation में रखके देखो यह equation you will find the value of x अगर आपने y की जगह पे 10 रख दिया 10 सामने की तरफ डिवाइड करेगा x का value 60 आजाए correct sorry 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 y का value 6 है y का value अगर 6 है तो 6 सामने की तरफ डिवाइड करेगा x का value 100 आजाएगा production cost of one pot is 100 the number of pot he makes per day is 6 तो इस तरीके से question number 6 हो ठीक है आपको बागी की चीज़े complete करनी है जैसे x का value find out करना word में answer को लिखना वो part आप करेगा ठीक है हम लोग question number 7 को डिस्कूस करते हैं